प्यारे बच्चों, मैं आपको क्लास 11th लेखाशास्त्र का चैप्टर नंबर 4 लेन-देनों का अभिलेखन - 2, जो कि हमारा अप्रोक्सली न्यूमेरिकल्स तक पहुंच चुका था। इससे पहले मैंने अपने इस चैप्टर के जितने भी एग्जाम्पल्स हैं वो और साथ ही साथ आपको इसके उदाहरण कंप्लीट करवा दिए हैं। प्यारे बच्चों, इस चैप्टर के पार्ट 5 में आज हम यहाँ आपके लिए आंकिक प्रश्न लेकर आए हैं। हम इन आंकिक प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो शुरू करते हैं चैप्टर नंबर 4 पार्ट 5 आंकिक प्रश्न संख्या 1। आंकिक प्रश्न संख्या 1 में आपको कहा गया है, निम्नलिखित दिसंबर 2016 के लेन देनों को एक स्तंभीय रोकड़ बही। कौन सी रोकड़ बही? प्यारे बच्चों, एक स्तंभीय रोकड़ बही में आपको इन्हें प्रविष्ट करना है। एक स्तंभीय रोकड़ बही, जैसा कि आप सभी जानते हैं, एक स्तंभीय रोकड़ बही वह रोकड़ बही है जहां राशि के लिए केवल एक ही कॉलम हुआ करता है और जो पैसा आ रहा है टू में और जो पैसा जा रहा है वो बाय में दिखाया जाता है। तो शुरू करते हैं एक स्तंभीय रोकड़ बही। आपको एक तारीख को हतस्थ रोकड़ दी हुई है, तो शुरू करते हैं। यह लिखा हुआ एक तारीख दिसंबर का महीना है, दिसंबर 1, हतस्थ रोकड़, टू बैलेंस, ब्रॉट डाउन, कितना अमाउंट है 12,000। आगे चले, भानु से नगद प्राप्ति, दिसंबर 5, पैसा प्राप्त हो रहा है टू में, किससे? भानु से, कितने रुपए? 4,000। जो पैसा हमारे बिजनेस में आ रहा है वो टू में, और जो पैसा हमारे बिजनेस से जा रहा है, किराए का भुगतान किया, पैसा जा रहा है दिसंबर 7, पैसा जा रहा है बाय रेंट, कितना? 2,000 रुपये। आगे चलें, मुरारी से नगद माल खरीदा, माल खरीदेंगे तो पैसा जाएगा बाय परचेज, दिसंबर 10, 7,000, सॉरी 6,000। आगे चलें, माल की नगद बिक्री, माल बेचा, माल बेचा तो टू सेल्स, कितने रुपए का? 9,000 रुपए का। माल बेचेंगे तो पैसा आएगा। आगे चलते हैं, लेखन सामग्री खरीदी, लेखन सामग्री खरीदी तो पैसा जाएगा। लेखन सामग्री को क्या बोलते हैं?
स्टेशनरी। क्या बोलते हैं बच्चों? स्टेशनरी। कितने की खरीदी? तीन सौ रुपए की। आगे चलते हैं, राहुल को उधार माल की खरीद का भुगतान किया। उधार माल हमने खरीदा था, उसकी एंट्री नहीं होगी, लेकिन हमने उसका भुगतान किया। किसको किया? राहुल को। बाय राहुल, डेट दिसंबर 22, कितना? दो हजार रुपये। आगे चलें, वेतन का भुगतान किया, पैसा जा रहा है दिसंबर 28, बाय सैलरी, कितना पैसा भुगतान किया? एक हजार रुपये। उसके बाद किराए का भुगतान किया तीस तारीख को, दिसंबर तीस, बाय रेंट, कितना? पाँच सौ रुपये। जैसा कि बच्चों आपको पता है, ये आपकी है प्राप्ति इनकम साइड, ये है आपकी भुगतान, पैसा जा रहा है। इस साइड का टोटल लगाएंगे और उसमें से इन सभी खर्चों को घटाकर हम क्या निकाल लेंगे? बाय बैलेंस क्रेडिट डाउन। सभी खर्चों को घटाकर हम बाय बैलेंस क्रेडिट डाउन निकाल लेंगे। जो पैसा आ रहा है टू में और जो पैसा जा रहा है बाय में। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। नवंबर 2016 आपको दिया हुआ है और यहाँ पर भी आपको क्या बनानी है? एक स्तंभी रोकड़ बही। प्यारे बच्चों, वीडियो को आप पॉज करेंगे, वीडियो को पॉज करके पहले एक स्तंभी रोकड़ बही आप खुद बनाकर देखेंगे और उसके बाद मेरे साथ उस रोकड़ बही को मैच करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। एक स्तंभी रोकड़ बही, डेट आपकी नवंबर 2016, नवंबर 1। सबसे पहले दिया हतस्थ रोकड़, टू बैलेंस बीडी, कितना? बारह हजार पाँच सौ। हरि को नगद भुगतान किया नवंबर 4, भुगतान किया पैसा जा रहा है। बाय हरि कितने रुपए भुगतान किए? छह सौ रुपये। आगे चले, माल खरीदा, पैसा जा रहा है नवंबर 7, पैसा जा रहा तो बाय साइड आ जाएगा। बाय परचेज कितने रुपए? आठ सौ रुपये। आगे चलते हैं, अमित से नगद प्राप्त हुए, पैसा आ रहा है नवंबर 12 को, टू अमित उन्नीस सौ साठ रुपये, पैसा आ रहा है टू में, जा रहा है बाई में। आगे माल की नकद बिक्री, माल बेचा, पैसा आ रहा है टू सेल्स, कब बेचा? नवंबर 16 को। कितने का बेचा? आठ सौ रुपये का। आगे चलें, मनीष को नकद भुगतान किया नवंबर 20, बाय मनीष कितने का भुगतान किया? 590 का। आगे चलें, जुलाई का भुगतान किया बाय केरीज, कितनी डेट है? नवंबर 25, कितना भुगतान किया? हंड्रेड रुपीज का। आगे चलें, वेतन का भुगतान किया, भुगतान को क्या लिखेंगे? वेतन को अंग्रेजी में सैलरी, कितना किया? एक हजार रुपये। वही आपको क्या करना है, इनकम साइड का टोटल लगाना है और खर्च को घटाना है। क्या निकल जाएगा आपका? बाय बैलेंस क्रेडिट डाउन, और टोटल को बराबर कर देना है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर भी जितना भी पैसा हमें प्राप्त हो रहा है डेबिट में टू, और जितना हम भुगतान कर रहे हैं क्रेडिट में। उम्मीद है आपका आंसर मुझसे मैच हो गया होगा। चलें अगले प्रश्न की ओर। बिल्कुल, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित सूचनाओं के आधार पर दिसंबर महीने की आपको द्विस्तंभीय रोकड़ बही तैयार करनी है। कौन सी रोकड़ बही तैयार करनी है बच्चों? द्विस्तंभीय। द्विस्तंभीय रोकड़ बही की बात करूं तो यहाँ पर राशि के कितने कॉलम होते हैं? दो कॉलम होते हैं। यहाँ पर राशि के टोटल दो कॉलम होते हैं। राशि के दो कॉलम से आपको द्विस्तंभीय रोकड़ बही तैयार करनी है। कौन कौन से दो कॉलम? एक कैश का और दूसरा बैंक का। एक कैश का कॉलम होता है, एक बैंक का कॉलम होता है। दो राशि के आपके पास कॉलम होते हैं। बैंक वाला कॉलम वह व्यक्तियों के द्वारा तैयार किया जाता है जो रोकड़ी लेन-देनों के साथ बैंक लेन-देनों को भी अपनी पुस्तकों में शामिल करते हैं। तो शुरू करते हैं आपकी द्विस्तंभीय रोकड़ बही। आपको यहाँ सबसे पहले दिया हुआ है हतस्थ रोकड़, यानी रोकड़ का बैलेंस। किस डेट को? महीना क्या है? दिसंबर, दिसंबर एक। क्या लिख देंगे?
टू बैलेंस बीडी। आपको जो रोकड़ का बैलेंस दिया है कौन सा दिया है? रोकड़ का सात हजार सात सौ पचास। सॉरी बच्चों, ये कैश का बैलेंस है, इसलिए इसमें आ जाएगा, बैंक में हम कोई बैलेंस लिखेंगे ही नहीं। सोनू को भुगतान किया, पैसा आ रहा है कि जा रहा है? जा रहा है। दिसंबर छह, पैसा जा रहा है तो बाय साइड बाय सोनू। कितने का भुगतान किया? मात्र पैंतालीस रुपए का। बैंक में कब आएगा बच्चों? यस, जब हम उसका भुगतान चेक के द्वारा करेंगे। प्यारे बच्चों, द्विस्तरीय रोकड़ बही के लिए मैंने आपको बताया था, यदि भुगतान चेक से किया जाता है तो बैंक कॉलम में आता है, और चेक अगर प्राप्त होता है तो इसके साथ दो बातें थी। पहली बात, चेक प्राप्त हुआ उसी दिन बैंक में जमा कराया बैंक कॉलम में। सिर्फ चेक प्राप्त हुआ तो आपको देखना होगा कि उसे जमा करवाने की कोई डेट दी गई है क्या। अगर दी गई है वो डेट तो आप उसे कैश कॉलम में लिखेंगे, और नहीं दी गई है तो आप उसे बैंक मानकर ये मानेंगे उसी दिन जमा करवा दिया गया है। तो क्लियर है, चेक से भुगतान होने पर बैंक कॉलम में। माल खरीदा आठ को, दिसंबर आठ, बाय परचेज, कितने का माल खरीदा? छह सौ रुपए का। यहाँ पर भी चेक से भुगतान नहीं हुआ इसलिए कैश में। प्रकाश से नगद प्राप्ति, पैसा प्राप्त हो रहा है दिसंबर पंद्रह, टू प्रकाश, कितना प्राप्त हो रहा है? नौ सौ साठ। यहाँ पर भी चेक से प्राप्त होने की कोई सूचना नहीं है। बीस तारीख को नगद माल बेचा, टू सेल्स, दिसंबर बीस, कितने रुपए का माल? पांच सौ रुपए का। आगे चलें, एस कुमार को भुगतान दिसंबर पच्चीस, बाय एस कुमार भुगतान किया। यहाँ पर भी चेक से कोई लेन देन नहीं है, कैश कॉलम में। आगे चलें, किराए का भुगतान दिसंबर तीस, किराए का भुगतान किया बाय रेंट, कितना किया? छह सौ रुपये। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर बैंक के कॉलम का कोई भी उपयोग नहीं हुआ, क्योंकि ना तो हमने कोई चेक प्राप्त किया, ना ही हमने चेक से कोई भुगतान किया। जो पैसा हमें प्राप्त हुआ वो हमने टू कॉलम यानी इनकम साइड में दिखाया, और जो पैसा हमने भुगतान किया वो हमने बाई साइड में दिखाया। बाद में हमने इसका टोटल लगाया और टोटल लगाकर हमने क्या निकाला? बाय Balance credit down. Total के इनकम के कॉलम में से एक्सपेंसेस को घटा देंगे और वो बचेगा हमारा इनकम का कॉलम अमाउंट, जो हमारे पास अंतिम शेष है महीने के अंत में। क्लियर है? अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। यहाँ पर भी आपको बैंक स्तंभीय रोकड़ बही तैयार करनी है। बैंक स्तंभीय रोकड़ बही को ही हम द्विस्तंभीय रोकड़ बही के नाम से जानते हैं। द्विस्तंभीय रोकड़ बही जहां राशि के लिए दो कॉलम होते हैं, एक अमाउंट यानी रोकड़ का और दूसरा बैंक का। तो शुरू करते हैं बच्चों। रोकड़ से व्यापार प्रारंभ किया, व्यापार प्रारंभ किया। प्यारे बच्चों, जनरल एंट्रियों में भी मैंने आपको बताया था, जब भी हम व्यापार प्रारंभ करते हैं तो वहां पर एक खाता प्रभावित होता है जिसका नाम है कैपिटल। तो डालते हैं दिसंबर एक, क्या डालेंगे? To capital. टू कैपिटल क्यों डाला बच्चों? यहां तो हमने बैलेंस बीडी डाला था क्योंकि वो शेष था, लेकिन यहाँ में शेष नहीं दिया हुआ है, यहाँ लिखा है व्यवसाय प्रारंभ किया, इसलिए हम इसके लिए क्या लिख देंगे? टू कैपिटल। आगे चलें, जब दिसंबर चार को बैंक में जमा कराया, जैसा कि आप सभी जानते हैं जब द्विस्तंभीय रोकड़ बही तैयार की जाती है तो बैंक में कोई भी राशि अगर जमा कराई जाए तो वो दोनों खातों को कैश और बैंक को प्रभावित करती है, इसलिए यहाँ डालेंगे दिसंबर चार bank account DR to cash, दिसंबर चार बाय बैंक, वही पृष्ठ संख्या में सी लिख देंगे, कितने रुपए जमा कराए, कैश लिखा है तो बैंक में और बैंक लिखा है तो कैश में। प्यारे बच्चों, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जब भी बैंक में राशि जमा कराई जाती है तो उसकी प्रविष्टि दोनों पक्षों में की जाती है, क्योंकि यह कैश और बैंक दोनों को प्रभावित करता है। आगे चलें, राहुल से नकद प्राप्त किया, पैसा प्राप्त हो रहा है, दिसंबर दस राहुल से प्राप्त किया, टू राहुल कितने रुपए प्राप्त हुए, कैश प्राप्त हुआ है, चेक नहीं, एक हजार। आगे चलें, नगद माल खरीदा, नगद माल खरीदा है तो बाय परचेज पंद्रह तारीख को, दिसंबर पंद्रह, कितने रुपए आपको? आठ हजार रुपए। यहां पर भी चेक से आपने भुगतान नहीं किया है, चेक देकर माल खरीदा। अब यहाँ पर चेक शब्द का प्रयोग किया गया है और चेक शब्द का प्रयोग किया गया है तो दिसंबर बाईस माल खरीदा तो पैसा जा रहा है, बाय परचेज, और चेक से पैसा चुकाया है तो आ जाएगा आपके बैंक कॉलम में। क्लियर है बच्चों? जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। शाम को नगद भुगतान किया, नगद भुगतान किया किसको? शाम को, बाई शाम। किस तारीख को भुगतान किया? दिसंबर 25 को। और कितने रुपए भुगतान किया आपने? बीस हजार रुपए। नगद भुगतान आपने किया है तो आ जाएगा बीस हजार रुपए नगद। चेक से भुगतान अगर किया होता तो प्यारे बच्चों ये चला जाता बैंक कॉलम में। आगे चलें, कार्यालय उपयोग के लिए बैंक से धनराशि निकाली। जिस तरह बैंक में जमा करवाने पर हम इसे दोनों तरफ प्रविष्टि करते हैं, क्यों? क्योंकि बैंक अकाउंट या टू कैश बैंक में जमा कराने पर। उसी प्रकार कार्यालय उपयोग के लिए बैंक से राशि निकाली। जब हम कार्यालय से बैंक, कार्यालय उपयोग के लिए बैंक से राशि निकालते हैं तो जनरल प्रविष्टि होती है cash account DR to bank, क्योंकि कैश हमारे बिजनेस में आ रहा है और बैंक जहां हमें पैसा देने वाला है। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे कि आपके दो खाते प्रभावित हो रहे हैं, पहला कैश का और दूसरा बैंक का, इसलिए इसकी भी प्रविष्टि हम दोनों साइड करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे डेट क्या है, तीस तारीख को, दिसंबर तीस, पैसा आ रहा है cash account DR to bank, यहाँ लिखेंगे टू बैंक, इधर लिखेंगे दिसंबर तीस और लिख देंगे बाय कैश। इसके भी सामने सी, इसके भी सामने सी। और अमाउंट कितना है, बैंक लिखा है तो कैश में दो हजार और कैश लिखा है तो बैंक में दो हजार। समझ आया बच्चों? आगे चलें, चेक से किराए का भुगतान किया, भुगतान जो हमने किया है वो किससे किया है? चेक से। किस चीज का? किराए का, बाय रेंट। और मैंने पहले भी आपको बताया है अगर चेक से भुगतान किया जाएगा तो सीधा कहाँ चला जाएगा? बैंक में चला जाएगा। क्लियर है बच्चों? इसके बाद आप कैश और बैंक दोनों के टोटल लगाएंगे और दोनों के टोटल लगा के आप निकालेंगे बैलेंस। एक बार मैं निकाल के दिखाता हूँ, अस्सी, इक्यासी, बयासी और तिरासी, एटी थ्री थाउजेंड आपका है कैश का इस साइड का टोटल। यहाँ है पचास, सत्तर, अठहत्तर, सेवेंटी एट। इस साइड में कम पड़ रहा है तो यहाँ लिख देंगे by balance carry down. Eighty three में से अठहत्तर गए तो कितने बच गए? पाँच हजार। क्लियर है? यहाँ पर भी लिख देंगे एटी थ्री। आगे चलें, इधर का टोटल है पचास हजार, इधर माइनस करना है दस, ग्यारह, बारह, तेरह, पचास में तेरह गए तो सैंतीस हजार, और इधर भी टोटल कर देंगे पचास हजार। तो प्यारे बच्चों, इस प्रकार से आप दोनों साइड का कैश और बैंक का टोटल कैलकुलेट करके वहां पर जो भी राशि माह के अंत में उनके पास शेष बची है वो प्रदर्शित होगी। पांच हजार कैश का बैलेंस है, इसका मतलब व्यापारी की अंतिम तिथि को जिस दिन उसका महीना समाप्त हो रहा है उस दिन उसके गल्ले में जो उसके दुकान पे बॉक्स रखा हुआ है जहां पैसे डाला करता है वहां पांच हजार रुपये रखे हुए और बैंक का टोटल आ रहा है सैंतीस हजार। इसका मतलब ये प्रदर्शित होता है कि दिसंबर इकतीस को जिस दिन हमारा महीना समाप्त हो रहा है उस दिन बैंक में सैंतीस हजार रुपये का बैलेंस हमारा रखा हुआ है। तो प्यारे बच्चों, ये थे आपके एक आंकिक प्रश्न एक, दो, तीन और चार। हम आगे आने वाले वीडियोस में अन्य आंकिक प्रश्नों को लेकर जल्द प्रस्तुत होंगे। बने रहिए mission gyan के साथ। धन्यवाद।